जाकर चेक कर सकते हैं। और ये आपको फिर से दिखाना चाहता हूँ, अभी मई महीना 2020 आज की 26 तारीख है तो यह वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं। तो आप देख सकते हैं मतलब airlayering था तो वह अभी भी ज़िंदा है। क्वेश्चन रहता है लोगों द्वारा कि इसमें फ्लावरिंग आती है क्या, ग्राफ, ये जो हमारा airlayering वाला प्लांट है, हाँ इस पर फ्लावरिंग आती है। फ्रूटिंग भी ले सकते हैं आप चाहे तो, क्योंकि मैच्योर्ड स्टिक होने की वजह से इसमें फ्लावरिंग आ जाती है। जैसे हमारे पेड़ में हमारे आई थी पर हमने उसे तोड़ दिया। मैं आपको airlayering से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज आई तो मैं कोशिश करूँगा कि आपके क्वेश्चनों के जवाब दे पाऊँ। तो सबसे पहले क्वेश्चन रहता है airlayering का कि यह किन किन पेड़ों पे की जा सकती है। तो आप कोई भी पेड़ पे कर सकते हैं जनरली, जैसे नींबू है, जामुन है, आम के पेड़ पे भी, आपका गावा है, जाम जिसे बोलते हैं, तो ऐसे बहुत सारे पेड़ हैं जिसके ऊपर आप airlayering कर सकते हैं। और कौन से सीजन में करना चाहिए यह भी लोगों द्वारा क्वेश्चन किया जाता है जनरली। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको airlayering बरसात का सीज़न सबसे बेस्ट रहता है। इसमें आपको airlayering करने में बहुत ही आसानी होगी, क्योंकि इसमें क्या होता है, अभी जैसे उन्हाला चालू है, अभी मैं जब वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि बहुत लोगों की क्वेरी जैसे मैंगो ग्राफ, मैंगो का airlayering हमने किया था, उसका वीडियो हमारे playlist में आप जा सकते हैं, नीचे में आपको वीडियो के नाम दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल पे पहुँचेंगे, वहाँ पे आपको playlist मिलेंगी, वहाँ पे आप आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे में जाना है, तो आपको वहाँ पे बहुत सारे तरीके से मैंगो के ऊपर है या और भी हमने जैसे बार्क grafting है, वी grafting है, इस बहुत सारे बेर की grafting, इससे रिलेटेड हमने वीडियोस डाले हुए हैं ऑलरेडी, तो आप चेक कर सकते हैं। और आपका सपोर्ट बहुत मिल रहा है, क्योंकि हमारा एक वीडियो जो बार्क grafting का है उस पर फाइव लैक्स व्यूज़ भी हो चुके हैं और कुछ लोगों ने उसे ट्राई भी किया है तो उनको भी सक्सेस मिला है। तो आप, आप भी करिए, जिन्होंने अभी तक ट्राई नहीं किया है, इस साल 2020 में आप ट्राई कर सकते हैं। तो आपका जैसे कौन से मंथ में करना चाहिए, तो सबसे आपको बोला कि बरसात का सीज़न सबसे बेस्ट है। जैसे कि बरसात जनरली हमारे देश में जून, जुलाई, अगस्त, जून के लास्ट वीक समथिंग से कुछ मतलब बरसात अच्छे से सक्रिय हो जाता है, तो आप जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और ठंडी के मौसम में भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि बरसात में ही करना है, आप ठंडी में भी कर सकते हैं, पर उन्हाले के दिनों में थोड़ी तकलीफ़ जाती है। जैसे मैंने airlayering नींबू के पेड़ पे करने की कोशिश किया हूँ, तो अभी उसमें क्या होता है कि पानी की दिक्कत जाती है, क्योंकि इवापोरेट होते रहता है पानी बहुत ज़्यादा। तो आप आपको फिर ये ऐसी पानी डालता, डालना भी पड़ता है, कई बार पानी डाल सकते हैं क्योंकि उसमें मॉइस्चर बना रहे, नहीं तो पानी पूरा उड़ जाता है। ये बड़ी तकलीफ देह रहता है। मैंने गावा पे भी करके देखा अभी, तो उसमें भी यही दिक्कत जाती है। और airlayering से पेड़ बड़े आसानी से, जैसे नींबू का पेड़ आप जो देख रहे हैं, इसमें बहुत ही ज़्यादा रूट्स फॉर्म हो जाती है। आपको फिर एक क्वेश्चन और भी रहता है लोगों द्वारा कि कितने दिनों में सक्सेस मिलेगा। जैसे मैंगो में थोड़ा टाइम लगता है, जैसे आपको फोर्टी टू फिफ्टी डेज़, और जो नींबू है इसमें जल्दी मिल जाता है आपको थर्टी डेज़ के लगभग। यह टाइम वेरी भी कर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि थर्टी डेज़ ही हो, आपका ज़्यादा भी समय लग सकता है कि वो डिपेंड करेगा कि कौन से मौसम में। अगर अनुकूल अगर मौसम रहा तो अच्छी बात है। हमारे playlist में आप चेक कर सकते हैं, हमने सीताफल के ऊपर में भी, जिसे कस्टर्ड एप्पल बोलते हैं, उसके ऊपर भी, भी हमने वीडियो बनाया है तो वी मेथड से, और आप चाहे तो उस पर भी airlayering कर सकते हैं। आप ट्राई करने में कुछ नहीं जाता, आप ज़रूर ट्राई करिए, कोई भी पेड़ के ऊपर हो, जामुन के ऊपर में भी आप कर सकते हैं, आपको जैसे बता रहा हूँ, नींबू वर्गीय जितने भी जैसे प्लांट्स हैं उनके ऊपर भी, भी आप ट्राई कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी मैंने ट्राई करने की कोशिश किया हूँ, मैंने अभी इस, आप देख सकते हैं इस पेड़ के ऊपर मैंने बांध कर रखा हूँ, पर इसमें वही है कि आपको थ्री तीन दिनों के बाद में पानी डालना पड़ता है या वीकली आप डालना पड़ेगा, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, मॉइस्चर बना नहीं रह रहा है, क्योंकि अभी उन्हाला फोर्टी डिग्री सेल्सियस के ऊपर में अभी तापमान है। और आपको airlayering करते टाइम हमारा पुराना वीडियो आप mango airlayering का आप देख सकते हैं, उसमें आपको वहाँ पे दिखेगा कि किस तरह आपको mango airlayering करना है। तो उसी तरीके से सेम वे से ही आपको नींबू हो, जामुन हो, सीताफल हो, आम हो, या जो भी पेड़ है आप उनके ऊपर ट्राई कर सकते हैं। जनरली रूट्स फॉर्मेशन के ऊपर में भी क्वेश्चन आता है कि रूट्स फॉर्मेशन यहाँ मैंगो में बरोबर नहीं होती, थोड़ा सा प्रॉब्लम जाता है, तो इसलिए टाइम टेकिंग ज़्यादा हो जाता है एज़ कंपेयर टू अगर लेमन में देखेंगे तो लेमन में बहुत ज़्यादा रूट्स निकलती है, तो आपको जल्दी मिल जाता है Result भी लेमन में एज़ कंपेयर टू मैंगो। आपको इसमें जो अंदर में आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ सॉइल यूज़ करा किया हूँ करके, इसमें कैसा होता है मॉइस्चर मेंटेन नहीं हो पा रहा है, तो आपको आप कोकोपीट भी यूज़ कर सकते हैं, सॉइल भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो इनका मिक्सचर भी यूज़ कर सकते हैं, इनको मिक्स करके भी। ऐसा नहीं है जो आप आपके ऊपर है, आपको जो भी यूज़ करना है। कोकोपीट मतलब कोकोनट का जो जो ऊपर का जो छिलका रहता है उसका जो पाउडर रहता है वह रहता है, तो आप नॉर्मल सॉइल भी यूज़ कर सकते हैं। बरसात के सीज़न में ज़्यादा मॉइस्चर मेंटेन रहता है, उसलिए आपको दस मतलब जैसे आप फिफ्टीन डेज़ या खोल के उसमें मतलब ऊपर से थोड़ा सा खोल के आप पानी डाल सकते हैं। अब आपको क्या यूज़ करना है, जैसे अब मैंने Polythene यूज़ किया हूँ, जैसे बांधने के लिए आपको टू एंड्स पे आपको नौ, जैसे हमारे वो पुराना आप airlayering का देखेंगे तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा किस तरह आपको करनी है। आप चाहे तो ये प्लास्टिक ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आप देख रहे हैं प्लास्टिक का ग्लास भी यूज़ कर, तो इस तरह का पानी के बॉटल भी यूज़ आप कर सकते हैं, क्योंकि पानी की बॉटल में आपको क्या करना है, जो बॉटम साइड है यहाँ से आपको ऊपर तक काटना है और उसके बाद में नीचे में सर्कल और यहाँ तो पानी, यहाँ पे आप कोकोपीट या सॉइल दोनों में से जो भी है, बरसात के सीज़न में सबसे बेस्ट रहेगा। तो आप इसमें आपको सॉइल या कोकोपीट भरना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे फिट करना है, जिससे इस Polythene की जगह पे भी जो आप देख रहे हैं इसके जगह पे आपकी बॉटल आ जाएगी। और बॉटल में ऊपर से आप ये जैसे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे, तो यहाँ Polythene बांधना है आपको ये ढक्कन के जगह पे। और जब भी आपको लगता है कि पंद्रह दिन हो गए या बीस दिन, तो आपको पानी डालना है, मॉइस्चर मेंटेन रहे करके। अगर हीट ज़्यादा हो रही है एटमॉस, मतलब अगर जो भी सीजन वाइज जिस मंथ में आपने किया उसके हिसाब से, तो आपको वहाँ पानी डालने में आसानी होगी as compare to polythene. Polythene में आपको फिर खोलना पड़ता थोड़ा सा, जैसे ओपनिंग मैंने ऊपर में रखा हो तो मुझे यहाँ से पानी डालना पड़ता है। अभी उनाले के दिन चालू है तो ज़्यादा पानी लग जाता है। तो आप airlayering आप हमारे वीडियोस में देख सकते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करिए, आपको नए नए वीडियोस हमारे चैनल के द्वारा मिलते रहे।